नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि जाइजल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, जाइजल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और जाइजल टैबलेट की वज़र से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि जाइजल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, जाइजल एक ब्रेंड नेम है, जाइजल टैबलेट के अंदर सौर्ट कंपोजिशन लिवोसित्रिजीन 5MG होता है, जाइजल टैबलेट एक एंटिहिस्टाम टैबलेट का उप्योग सर्दी जुखाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है, सर्दी जुखाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाख से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना औ और तवचा पर खुजली होने पर भी जाइजल टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। यादातर व्यक्तियों में जाइजल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की जाइजल टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। जाइजल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर डॉक्टर 6 साल से लेकर 11 साल तक के बच्चों को आधी टैबलेट यानि जाइजल 2.5 mg टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को जाइजल 5 mg टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। जाइजल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको जाइजल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की जाइजल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। किड्नी फेलियर होने पर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर जाइजल टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। इसलिए किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों को जाइजल टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। जाइजल टैबलेट को दिन में लेने की वज़से नींड अधिक आ सकती है इसलिए जाइजल टैबलेट को शाम के समय लेना रेक्मेंडेड होता है जाइजल टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में जाइजल टैबलेट को लेने के बाद ज्यादा नींड नहीं आती है लेकिन यदि किसी व्यक्ति को जाइजल टैबलेट को लेने के बाद नींड अधिक आती है वैसे Zyazil Tablet Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर Dr. Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Zyazil Tablet को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Zyazil Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं।